Hey guys, welcome back to our channel Sharma ji Ka Beta imbibe complex concepts. आज हम 25,000 करोड़ के रोशनी घोटाले के बारे में बात करेंगे। क्या है ये रोशनी घोटाला? CA Vikas Sharma will take you through this topic.
नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक इस बात का जीता जागता उदाहरण है कि कैसे कोई सरकार डेवलपमेंट के नाम पर एक स्कीम लाती है, उसके लिए कानून बनाती है और आने वाली सरकारें अपने राजनैतिक और व्यक्तिगत स्वार्थों के लिए उसमें फेरबदल करती हैं और दशकों के बाद हमें पता चलता है कि ये एक बहुत बड़ा स्कैम है। तो सबसे पहले ये समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये roshni act है क्या। इस एक्ट का एग्जैक्ट नाम the Jammu and Kashmir state land vesting of ownership to the occupants act 2001 है। इस एक्ट के नाम से ही इस एक्ट का पर्पस क्लियर है। प्लीज़ आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, vesting of ownership to the occupants, यानी जिन लोगों ने ज़मीनों पर नाजायज़ कब्जा कर रखा था उनको ये एक्ट मालिकाना हक देता। ये एक्ट नेशनल कॉन्फ्रेंस गवर्नमेंट द्वारा सन 2001 में लाया गया था। उस टाइम J&K के मुख्यमंत्री श्री फारूक अब्दुल्ला जी थे। तब गवर्नमेंट ने कहा कि स्टेट में बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की ज़रूरत है, जिसके लिए बहुत सारा पैसा चाहिए और specially in the area of electricity. तो गवर्नमेंट ने प्रपोज किया कि इस एक्ट के द्वारा जो पैसा आएगा उससे electricity project, specially hydel power projects लगाए जाएंगे, जिससे लोगों के घरों में रोशनी जाएगी। इसीलिए इस एक्ट को roshni act भी कहते हैं। गवर्नमेंट ने एस्टिमेट किया था कि इसके द्वारा लगभग 25,000 करोड़ का फंड रेज किया जाएगा और इसके अंतर्गत लगभग 20 लाख कैनल लैंड ट्रांसफ़र करी जाएगी। जो ये कैनल है बेसिकली ये ब्रिटिशर्स द्वारा यूज होता था लैंड मेजरमेंट के लिए। आपके लिए आप समझ सकते हैं कि एक कैनल लगभग 5445 स्क्वायर फीट के बराबर होता है। लेकिन गवर्नमेंट ने कुछ कंडीशंस रखी। पहली कंडीशन थी कि जिन लोगों ने नाजायज़ कब्जा 1990 या उससे पहले कर रखा है उन्हीं को लैंड ट्रांसफ़र करी जाएगी, जिन्होंने इसके बाद कब्जा किया है उनको लैंड नहीं ट्रांसफ़र करी जाएगी। दूसरी कंडीशन थी कि ट्रांसफ़र के लिए लोगों को उस लैंड का जो मार्केट रेट उस टाइम था उसके हिसाब से गवर्नमेंट को पैसा देना होगा। अब हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि जो गवर्नमेंट्स इस गवर्नमेंट के बाद आई उन्होंने फर्दर क्या किया। बाद में कांग्रेस और पीडीपी के गठबंधन की सरकार बनी और ये तय हुआ कि आधे समय के लिए पीडीपी का मुख्यमंत्री होगा और बाकी आधे समय के लिए कांग्रेस का मुख्यमंत्री होगा। सबसे पहले पीडीपी से श्री मुफ्ती मोहम्मद सईद मुख्यमंत्री बने। उन्होंने लोगों के प्रेशर में आकर जो कट ऑफ डेट फारूक अब्दुल्ला सरकार ने 1990 तक रखा था उसको शिफ्ट कर कर 2004 तक कर दिया।
बाद में जब कांग्रेस के मुख्यमंत्री की बारी आई तो श्री गुलाम नबी आज़ाद मुख्यमंत्री बने। उन्होंने इस डेट को फर्दर 2007 तक शिफ्ट कर दिया। साथ में एक और अमेंडमेंट लाए कि जो एग्रीकल्चर लैंड है उस पर जो कब्जा है उसको बिना किसी कॉस्ट के ट्रांसफ़र किया जाएगा और सिर्फ सौ रुपये per canal as a documentation fee charge की जाएगी। और गुलाम नबी आज़ाद की सरकार ने रूल्स को फ्रेम किया और स्कीम की इम्प्लीमेंटेशन शुरू कर दी। 2011 में एक रिटायर्ड प्रोफेसर साहब थे, उनका नाम है श्री एस के भल्ला। उन्होंने एडवोकेट शकील अहमद के थ्रू High Court में एक पीआईएल फाइल करी और कहा कि जो ये लैंड अलॉटमेंट हुई है इसमें नाजायज़ तरीके से ब्यूरोक्रेट्स, पॉलिटिशियन और पुलिस ऑफिसर्स को लैंड दी गई है और उन्होंने कोर्ट से दरख्वास्त किया कि उनसे लैंड को वापस लिया जाए। फर्दर इसमें यह डेवलपमेंट हुआ कि एक एडवोकेट है अंकुर शर्मा, उन्होंने 2014 में CMP civil miscellaneous petition high court में लगाया और कोर्ट से कहा कि ये जो लैंड अलॉटमेंट हुई है इसमें बहुत सारी इरेगुलरिटीज़ हैं और कोर्ट को इसमें इन्वेस्टिगेट करना चाहिए। बाद में सीएजी ने अपनी रिपोर्ट 2014 में फाइल करी और सीएजी ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि ये एक्ट अपने पर्पस में बुरी तरह से फेल हो गया है। साथ में सीएजी ने अपनी फाइंडिंग्स में कहा कि 6 साल में 2007 से लेकर 2013 तक जो अवैध ज़मीन का ट्रांसफ़र था उससे सिर्फ छिहत्तर करोड़ रुपए इकट्ठे किए गए। सीएजी ने यह भी कहा कि जो लैंड अलॉटमेंट के लिए फिक्स्ड प्राइस था उसमें मिली भगत द्वारा काफ़ी रिडक्शन किया गया और पॉलिटिशियंस और नामी लोगों को फ़ायदा पहुंचाने की कोशिश करी गई। आपको ये याद होगा कि बाद में पीडीपी और बीजेपी ने गठबंधन की सरकार बनाई थी। जून 2018 में बीजेपी ने गठबंधन की सरकार से अपना समर्थन वापस ले लिया और सरकार गिर गई। तब वहाँ पर प्रेसिडेंट का रूल लग गया था और उस टाइम सत्यपाल मलिक गवर्नर थे। तो सत्यपाल मलिक के सामने जब ये मैटर आया तो उन्होंने 28 नवंबर 2018 को इस एक्ट को कैंसिल कर दिया, रिपील कर दिया। लेकिन उन्होंने ये कहा कि जिन लोगों को अब तक ज़मीन ट्रांसफ़र हो चुकी है और पैसा दे चुके हैं उनकी ट्रांसफ़र को रद्द नहीं किया जाएगा। तब तक मतलब 2018 तक इस एक्ट के अंतर्गत लगभग 3.4 लाख कैनल ट्रांसफ़र हो चुका था लोगों को। हमने अभी ये डिस्कस किया था कि 2011 में प्रोफेसर एस के भल्ला ने पीआईएल फाइल किया था High Court में और बाद में 2014 में एडवोकेट अंकुर शर्मा ने सीएमपी फाइल किया। तो ये मैटर High Court में चल रहा था। High Court ने अपना जजमेंट अक्टूबर 9 2020 को सुनाया। अपने जजमेंट में High Court ने कहा कि जो पूरा का पूरा roshni act है unconstitutional है अपने बिगनिंग से ही, फ्रॉम इट्स वेरी इंसेप्शन। तो High Court ने क्लियर कहा कि ये पूरा का पूरा लॉ unconstitutional है। आप इस कटिंग को देखिए, ये कटिंग न्यूज़पेपर की है। इसमें High Court कह रहा है लूट टू ऑन पॉलिसी, मतलब High Court के हिसाब से ये जो स्कीम है पूरी की पूरी लूट की स्कीम है। जो ये High Court का जजमेंट था इसको चीफ जस्टिस गीता मित्तल और राजेश बिंदल की बेंच ने सुनाया था।
फर्दर High Court ने इसमें सीबीआई इन्वेस्टिगेशन के ऑर्डर दिए और साथ में सीबीआई को यह ऑर्डर दिया कि अपनी स्टेटस रिपोर्ट हर एक आठवें हफ्ते फाइल करेगा। साथ में कोर्ट ने कहा कि जो भी इसमें ट्रांसफ़र हुए हैं कब से, जब से ये एक्ट लागू हुआ है तब से लेकर जब तक ये एक्ट ख़त्म किया गया है 2018 में, तब तक जितने भी ट्रांसफ़र हुए हैं उनको इनवैलिड माना जाएगा। साथ में High Court ने ये कहा कि जो 2007 में गुलाम नबी आज़ाद की गवर्नमेंट ने रूल्स फ्रेम किए थे उनको तो लेजिस्लेटिव सैंक्शन ही नहीं मिला था, तो वो भी unconstitutional है। फ्रेंड्स, High Court का फैसला आने के बाद J&K की गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि जो High Court का ऑर्डर है उसको इम्प्लीमेंट करेंगे और J&K की गवर्नमेंट ने roshni act को नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया है। साथ में अभी प्रिंसिपल सेक्रेटरी को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है कि अगले छः महीने के अंदर जो भी लैंड इस एक्ट के अंतर्गत लोगों को ट्रांसफ़र करी गई है उसको दोबारा स्टेट को ट्रांसफ़र कराएंगे, प्लस जो लोगों ने ट्रांसफ़र के लिए पैसा दिया है वे लोगों को वापस किया जाएगा। फ्रेंड्स, आई होप कि इस एक्ट के बारे में जो भी पॉइंट हमने डिस्कस किए वो आपको क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो प्लीज़ कमेंट में पूछें। See you in the next topic. Thanks.
Hey guys, if you find this video informative, then don't forget to like, share and subscribe to our channel. We will be back with another interesting informative video soon. Thank you. Bye-bye.